आपको पता है दोस्तों, आपके पास तीन दिमाग होते हैं। पहला दिमाग होता है आपका माइंड, आपका ब्रेन, जिसके बिहेवियर्स को 90% आपका SUBCONSCIOUS MIND कंट्रोल करता है। इसी के बारे में मैं हमेशा अपने चैनल पे बात करती हूँ कि कैसे अपने आप को मोटिवेट करें, कैसे पॉजिटिव अफर्मेशन, SWITCH WORD से इसको हम कंडीशन करें ताकि हमारी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो सके। दूसरा दिमाग होता है आपका पेट। यस, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। सो अगर आप अच्छा फील करना चाहते हैं तो आपको हेल्दी खाना खाना चाहिए, क्योंकि आपको पता है आपके जितने भी इमोशंस होते हैं मेनली आपके पेट में आ, जाकर स्टोर होते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि जब आप बहुत परेशान हैं तो आपका स्टमक अपसेट होता है या दर्द करता है या आपको लूज़ मोशंस होते हैं, उसका रीज़न यही होता है। सो अच्छा खाएं, अच्छा सोचें और हीलिंग करें, चाहे रेकी से हीलिंग करें या साउंड्स के थ्रू, मंत्रों के थ्रू हीलिंग करें, लेकिन रेगुलरली अपने पेट की ज़रूर हीलिंग करें। और तीसरा ब्रेन होता है आपका हृदय, जो कि चलता है इमोशन से। कई बार आपको पता होगा कि एक पिता माँ बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होता है, लेकिन एक माता को अपने बच्चे के बारे में बहुत ज़्यादा पता होता है। क्यों? क्योंकि माँ जुड़ी हुई है इमोशंस के थ्रू। वो वो भी बता सकती है जो एक पिता, एक डॉक्टर नहीं बता सकता कि उसका बच्चा कैसा महसूस कर रहा है। इसीलिए कई बार मीलों दूर बेटे की भी समस्या माँ को पता चल जाती है। तो आप इस नॉलेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा कि आप किससे सोचते हैं, दिल से, दिमाग से या पेट से।